hey guys welcome to my youtube channel unipik पिछले वाली वीडियो में हमें laws of reflection of light के बारे में बात की थी जैसे कि आप experiment भी देख सकते हैं हाँ पर 20 degree का angle of incident बन रहा है तो reflection भी 20 degree का ही बन रहा है तो यह law of reflections जो है हमारा पूरा proof होता है तो अगली जो वीडियो में हमने discuss करना है कि जो image form कैसी होती है plane mirror द्वारा तो वह सारी erect होती है means उसकी थोड़ी सी वह उपर की तरफ बनेगी ठीक ऐलेवेट पोजिशन में बनेगी image upright बनेगी ठीक है वर्टेकल वगेर बनती है और जो image होती है वह काफी ही same size की होती है as object तो image वैसी ही बनेगे जैसे की वह object है same size की बनती है और image is at the same distance from the mirror as object is front of it जो भी object mirror के front है तो same ही distance पे image बनती भी है आप जैसे इस picture में भी देख सकते तो जिसका यहां से लेकिए यहां तक distance होती है नहीं इसका यहां से लेकिए image तक distance होगा तो यह एक virtual image होती है means कि यह screen पर बनती नहीं image और यह laterally inverted है laterally inverted मतलब कि अगर मेरा thumb right में है picture में तो मतलब reality में तो जो mirror में वो left में लगेगा और अगर मेरी जो minimum finger है वो left में है तो वो उसमें क्या लगेगी mirror में right में लगी that is laterally inverted अगर आपको मेरी यह video पसंद आई तो like किजिए और मेरे चैनल को subscribe किज किजिए